Hello everyone, firstly I welcome you all to my channel Study With Bishu. तो होपफुली आप लोग का अभी तक पेंटिंग का एग्जाम खत्म हो गया होगा और सब कोई का बहुत अच्छा गया होगा, क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन पेपर आ गया है और इस वीडियो में हम लोग इस क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे और रफली थोड़ा सा समराइज वे में सारे क्वेश्चन का आंसर हम लोग देखने का ट्राई करेंगे। और यहाँ पर मैं एक चीज वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही बता दूं, ये जो आपका पेंटिंग है क्लास ट्वेल्व का फाइन आर्ट्स का, हिस्ट्री ऑफ इंडियन आर्ट का, इसका मोस्टली क्वेश्चन जो है मेरे नोट से आया, डायरेक्ट आया है। वैसे हम लोग आगे तो देखेंगे ही। चलिए इसी के साथ आपको जैसे पता है इसमें दो घंटा आपको टाइम मिला था और तीस मार्क्स का क्वेश्चन था। चलिए इसको हम लोग बारी बारी से क्वेश्चन देखते हैं सेक्शन वाइज और सॉल्यूशन हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं और एनालिसिस भी थोड़ा सा कर लेंगे, ठीक है। तो इसमें जानते ही तो सेक्शन वन था तो उसमें टोटल जो है आठ क्वेश्चन आने थे और एक एक मार्क का था। उसी तरह इसमें क्वेश्चन सेक्शन बी है जिसमें से टोटल आपको दस क्वेश्चन आया, दस नंबर का क्वेश्चन आया होगा, दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा, पांच मार्क्स का, मतलब टोटल पांच क्वेश्चन थे इसमें। और सेक्शन सी में जो है सिंपली छह छह मार्क का दो क्वेश्चन आया था, बारह नंबर का टोटल तीस मार्क्स का हो जाता है। चलिए यहाँ पर हम लोग बारी बारी से जो है क्वेश्चन आंसर देखते हैं, ठीक है। तो सेक्शन ए में हम लोग देखते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, ठीक है, क्वेश्चन में which of the following painting is a continuous narrative that means various episode have been shown in a single scene. देखो इतना ही से आप लोग समझ सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट एपिसोड को एक ही पेंटिंग में दिखाना। और ऐसा पेंटिंग राजस्थानी स्कूल से था हम लोग का भरत मीट्स रामा एत्र चित्रकूटा, ठीक है। तो ये इसका हो जाएगा option number four right answer. उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो है हम लोग बी देखेंगे, असर्शन रीजन, ठीक है। तो असर्शन क्या कह रहा है, female beauty is the most important feature of Kishangarh school. बिल्कुल सही, मैंने पढ़ाया हुआ था किशनगढ़ स्कूल का जो है मिस्टीरियस ब्यूटी वहां के आर्टिस्ट जो है बहुत अच्छे से पेंट करते थे। रीजन क्या है, both the patron and painters of the Kishangarh school were worshippers of female beauty. Hundred percent सही बात है ये। वहां के राजा भी बहुत अच्छा पेंटिंग बनवाते थे फीमेल ब्यूटी का, जो बनी ठनी थी राजा थे वही अपन उनकी मतलब वो कोर्ट डांसर थी और वो वही जो है गाइड किए थे कि पेंटिंग बहुत सुंदर बनना चाहिए। देखो तो इसमें पहला ऑप्शन जो है both A and R true, ये तो दोनों सही है, साथ में जो है आर जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है असर्शन का, ठीक है, रीजन भी सही है। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अब हम लोग का क्वेश्चन नंबर थ्री या फिर कह लो C, select the painter associated with the Kangra school of miniature painting. इसमें पूछ रहा है कांगड़ा स्कूल के यानी सब स्कूल जो था उसके मिनिएचर पेंटिंग के आर्टिस्ट कौन है। सो, देखो यहाँ पर आप ऑप्शन जब पे आओगे ना तो देखो राजा रवि वर्मा हो ही नहीं सकते हैं, बंगाल से हैं, ये दोनों भी बंगाल से हैं, ये तो मॉडर्न ट्रेंड से है, तो सीधा आंसर हो जाएगा इसका नैनसुख, यानी ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो हो जाएगा राइट आंसर आप लोग का। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग का क्वेश्चन आता है, who give the title Nadir al Asr an artist to Ustad Mansur. देखो ये उस्ताद मंसूर को जो है ये टाइटल मिला था जहांगीर के द्वारा कि क्योंकि ये बर्ड के बहुत बड़े, बहुत मतलब कलाकार, बहुत मतलब अच्छा बर्ड्स को पेंट करते थे from Mughal school of miniature painting. तो इसमें जहांगीर ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो हो जाएगा आपका राइट आंसर। सो चलिए इसी के साथ हम लोग अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो भी एसर्शन रीजन है, ठीक है। इसमें देखते हैं एसर्शन क्या बोल रहा है, Basohli school emerge as a result of the sweet union of Pahari folk art and Mughal miniature painting technique. मतलब ये कह रहा है कि जो बसोली स्कूल था ना वो मतलब इमर्ज हुआ था या फिर उसके स्टाइल जो था पेंटिंग को करने का, उसमें पहाड़ी स्कूल का और मुगल स्कूल का टेक्निक का यूज हुआ था, मतलब इसके बारे में बोल रहा है। उसका रीजन क्या कर रहा है, although none of the painters of Basohli school were from Mughal court. मतलब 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 although none of the मतलब कोई भी ऐसे पेंटर जो नहीं थे, मतलब वो पेंटर नहीं थे जो मुगल कोर्ट के वहां पे नहीं थे। तो देखो ये थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको समझोगे लोग तो आपको आराम से ये भी आसान लगने लगेगा। देखो तो इसमें असर्शन का जो बात है ना, बसोली स्कूल में मुगल टेक्निक का मतलब असर दिखता था, मतलब इससे इन्फ्लुएंस थे यहाँ के पेंटर, ठीक है, ये बात सही है। और ये जो लेकिन इसका रीजन जो दे रहा है ना ये गलत दे रहा है, ये रीजन भी पहला बात असर्शन का सही नहीं है और आर भी अपने आप में गलत है, ठीक है। तो both A and R true तो ये होगा नहीं, यानी ये दोनों ऑप्शन जो है डायरेक्ट यहाँ से कट हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये ऑप्शन होगा, ए जो है वो ट्रू बात है लेकिन आर जो है वो फॉल्स, यानी कि ऑप्शन जो आपका थ्री जो है वो हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। अच्छे से पढ़िएगा समझिएगा। अब देखो यहाँ पर बात हो रहा है कि मुगल मिनिएचर टेक्निक जो था उसमें दिखता था पहाड़ी स्कूल में या फिर बसोली स्कूल में, ठीक है, ये हम लोग जानते हैं। अब यहाँ पर बात कर रहा है लेकिन उसके कोई भी पेंटर उस मुगल कोर्ट से थे ही नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता है, वहीं से आए होंगे तब ना इसमें इन्फ्लुएंस हुए होंगे, तब ना पहाड़ी या फिर बसोली स्कूल में जो है पेंटिंग किया जाने लगा होगा, मुगल का एलिमेंट दिखने जाना होगा, बिना पेंटर क्या है तो दिखेगा नहीं। और ये बात भी सही है, तो इसीलिए ये जो ऑप्शन होगा आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग का क्वेश्चन क्या है, which Mughal ruler was not a supporter of artist. Simple एकदम इजी आंसर है, औरंगजेब। इन्हीं के टाइम पे जो है पेंटिंग बैन हो गया था, ये आर्ट और पेंटिंग रिलेटेड काम को अपने कोर्ट में बंद कर दिया। बाकी हुमायूं, जहांगीर और अकबर तीनों जो है आर्ट के काफी ज्यादा शौकीन थे। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, which figure was shown in the middle of the Indian national flag in 1921। 1921 वाला जो फ्लैग आप लोग देखेंगे उसके बीच में जो है, मतलब फ्लैग के बीच में जो है वो क्या दिखाया गया है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो ये जो क्वेश्चन है आपका इवोल्यूशन ऑफ फ्लैग में से, तो देखो तो स्वस्तिका तो डायरेक्ट कैंसिल हो जाएगा, अष्टकमल डायरेक्ट कैंसिल हो जाएगा, अशोक चक्र जो है ये फाइनल हम लोग का जो फ्लैग आया था उसमें था, तो स्पाइनिंग व्हील या फिर मैंने चरखा भी बताया था, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। उसके बाद हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि स्कल्पचर से आया है, by whom the sculpture Sant Lal family depicting the daily struggle of common man is made. मतलब ये पूछ रहा है कि जो संतलाल फैमिली जो स्कल्पचर है इसके स्कल्पटर कौन है या ये फिर इसके जो आर्टिस्ट हैं वो कौन। सो, इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा रामकिंकर वैद्य जो है वो इसके स्कल्पटर थे। तो दैट्स ऑल। यहाँ पर हम लोग का एमसीक्यू क्वेश्चन फाइनली सॉल्व हो जाता है। और इस बार का एमसीक्यू मैं प्रैक्टिकली आपको बोल रहा हूँ, एकदम बोल रहा हूँ सही बात, बहुत इजी क्वेश्चन था, आराम से आप लोग सारा क्वेश्चन का आंसर दे पाए होंगे। चलिए इसी के साथ अब हम लोग फाइनली सेक्शन बी पे हम लोग जो है वो जंप करते हैं, ठीक है। इसमें क्वेश्चन क्या कर रहा है पहला देखते हैं, ठीक है। इसमें और और कर करके क्वेश्चन होगा, चलिए देखते हैं। Amir Khusro is depicted with a musical instrument in this Deccan painting showing the respect and reverence for his teacher, ठीक है। आमिर खुसरो को जो है डिपिक्ट किया गया जो कि डेसिपल है हजरत निजामुद्दीन के, औलिया के, और उनको दिखाया गया है डेक्कन स्कूल के पेंटिंग में, ठीक है। और वो रिस्पेक्ट भी है उनके टीचर के और ये भी चीज उसमें दिखाया जा रहा है, ठीक। तो पहले क्या बोल रहा है, identify this painting included in your course of study and write its title and medium. देखो मीडियम जो है इसका हो जाएगा water colour on paper. Technique इसमें क्या यूज हुआ था, टेम्परा। पेंटिंग का नाम क्या हो जाएगा आप लोग का, पेंटिंग का नाम जो हो जाएगा हजरत निजामुद्दीन औलिया एंड आमिर खुसरो। एकदम इजी क्वेश्चन ये भी है। और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, मेंशन इस सब स्कूल। तो इसके सब स्कूल ये हैदराबाद से आता है। उसके बाद इसके आर्टिस्ट जो थे वो तो अननोन थे, वो पूछा भी नहीं है। उसके बाद क्या कर रहा है, डिस्क्राइब इस compositional arrangement in your own word. तो ये बताने की जरूरत नहीं है, इस पेंटिंग में जो चीज दिखाया गया है अप्रिसिएशन है वो आप लोग कर ही दिए होंगे कि कैसे आमिर खुसरो को दिखाया गया है जो कि बैठे हुए हैं अपने जो है शिष्य के साथ, सॉरी आमिर खुसरो जो है वो बैठे हुए अपने गुरु के साथ यानी कि हजरत निजामुद्दीन औलिया जी के साथ, कैसे रिस्पेक्ट दिखाया गया है, बैकग्राउंड में क्या दिखाया गया, सब चीज आप लोग अपने से लिख सकते हैं, ठीक है। तो होपफुली आप भी ये बना दिए होंगे, काफी इजी क्वेश्चन है। चलिए इसका और वाला पार्ट हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो और वाला पार्ट देखते हैं। सो क्वेश्चन कह रहा है अराउंड 1750 एडी, मतलब 1750 की बात की बात हो रही है। चौगन जो है गेम था पोलो, वो इमर्ज हुआ था रजिस्ट्रेशनल गेम, एक गेम के रूप में और इन रॉयल फैमिली में डेक्कन, मतलब डेक्कन के टाइम, मतलब साउथ का जो कुछ हिस्सा था वहां का जो रॉयल फैमिली था वहां पे चौगन प्लेयर जो है काफी ज्यादा मतलब इमर्ज हो रहा था एज अ गेम, ठीक।
इन दिस स्किल, यहाँ पर देखो डेक्कन मेंशन कर दिया, यानी डेक्कन स्कूल का बात हो रहा है। एक, एक जो चौगन प्लेयर है वो राजस्थानी में भी, ये भी कंफ्यूज मत हो जाएगा। तो यहाँ से या इससे भी आप लोग पकड़ सकते थे, या फिर ये एडी लिखा है इससे भी आप पकड़ सकते थे, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्या कर रहा है, in this the skill of player also dependent on the tricks of horse riding. हाँ, तो इसमें हॉर्स पे ही बैठ के ये गेम खेला जाता है, तो इसमें हॉर्स पे तो डिपेंड करता ही है प्लेयर का ट्रिक्स, ठीक है। हॉर्स राइडर जो अच्छा होगा ज्यादा, वो अच्छा गेम खेल पाएगा। The participation of women in this game presents the best evidence of women empowerment. मैंने सैंपल पेपर में भी बताया था, इस पेंटिंग के थ्रू जो है आर्टिस्ट जो है वो वोमेन एम्पावरमेंट को अच्छे से दिखा रहे हैं कि उस जमाने में भी वोमेन्स को इतना छूट दिया जाता था कि वो अकेले बाहर जा रही हैं, गेम खेल रही हैं हॉर्स पे, लड़की होने के बावजूद भी, जबकि आज भी के सोसाइटी में कई कई जगह पे इस सब चीज पे रोक टोक है। चलिए इसमें अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको देखते हैं। Identify any one such painting included in your syllabus and write about this title and sub school. देखो यहाँ डेक्कन बोलने के बाद भी इस तरह का कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, लेकिन आप लोग डेक्कन से लिखना, इस, इसमें गेम का ये हो जाएगा चांद बीबी प्लेइंग पोलो, ठीक है। उसके बाद क्या कर रहा है, इक्कीस सब स्कूल से आता है, तो इसका सब स्कूल हो जाएगा गोलकोंडा। उसके बाद नेक्स्ट इसी में क्या कर रहा है, उसके बाद नेक्स्ट इसमें क्या कर रहा है, threw light on the composition and colour arrangement of this painting. बस इसमें देखो, इसमें पहला बात तो सब्जेक्ट मैटर लिख दोगे, उसके बाद इस पेंटिंग में क्या कंपोजिट मतलब कलर दिखाया गया, तो स्काई को ब्लू में दिखाया गया है, जो, जो प्लेन पे है वो लोग उसको, आ, ग्रीन और येलो का मिक्सचर दिखाया गया है, इसके पेंटिंग के फोरग्राउंड में हल्का सा लेक को भी दिखाया गया है, उसके पानी को किस कलर में दिखाया गया है, बैकग्राउंड में जो है बिल्डिंग को भी दिखाया गया, उसको हल्का सा और शायद येलो या शायद पीच कलर में दिखाया गया। ये सब चीज आप लोग लिख दिए होंगे, ये भी काफी आसान है। चलिए हम लोग आगे का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें क्या कर रहा है, the Basohli school the coordination of the ornamental form of nature and the elements of folk art is seen together. मतलब बसोली स्कूल जो था, सब स्कूल जो था, उसमें जो है ऑर्नामेंटल जो फॉर्म होता था नेचर का, मतलब सजाया हुआ काफी खूबसूरत जो फॉर्म होता था नेचर का, और जो लोकल वहाँ का फोक आर्ट था उनको एक साथ दिखाया जाता था, which was filled with the reverence and devotion by the painters of Basohli school by filling them with colours of divine and selfless love. बस यहाँ पर थोड़ा सा एक बसोली सब स्कूल का डिस्क्रिप्शन दिया है। उसके बाद क्या कर रहा है, from your course of study identify the painting of Basohli school. मतलब इस अपने कोर्स ऑफ स्टडी से इसमें किस में जो है ये चीज को दिखाया गया, मतलब नेचर की ब्यूटी को जो है वो दिखाया गया है पेंटर के द्वारा बसोली स्कूल के पेंटिंग में, ठीक है। और उसके बाद उसमें कलर को भी बहुत अच्छे से दिखाया गया है, और ये जो है मतलब काफी मतलब डेकोरेटिव पेंटिंग का, तो इसमें इसका पहला बात ये पेंटिंग बसोली स्कूल का कौन सा है वो लिख देना है, उसका नेम जो है पेंटर का वो लिखना है। तो चलिए इसको भी सो, देखो इतना ही से ये समझ में आ जाता है। और मैंने ये बताया भी था, ये पेंटिंग जो है ना बसोली से है, यही सिंपली एक ही पेंटिंग ही है कृष्णा विथ गोपी। और इस पेंटिंग में जो है ना सही बात है, नेचर को काफी ऑर्नामेंटल फॉर्म में दिखाया गया। कैसे, इसमें जो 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 कृष्णा विथ गोपी जो पेंटिंग है ना, इसमें गोपी के साथ जो कृष्ण जी जो है उसके बैकग्राउंड में जो प्लांट्स दिखाए ना, सॉरी ट्रीज जो दिखाए ना, उसके लीफ कुछ ज्यादा ही कलरफुल है, जो कि नेचर में इतना कलरफुल बहुत रेयरली एग्जिस्ट होता है, मतलब करता है। तो उसको काफी अच्छे से डेकोरेटिव वे में दिखाया गया। और उसके बाद यहाँ पर एक और चीज दिखा रहा है, कलर भी बहुत अच्छा दिखाया गया है जो लव को, सेल्फलेस लव और डिवाइन को डेडिकेट करते हैं। तो इससे भी आप लोग पहचान सकते हैं डिवाइन से कृष्ण जी और सेल्फलेस लव जो है वो गोपी करती हैं कृष्ण जी से, इससे भी आप लोग ये पहचान सकते हैं। तो टाइटल मैंने बता ही दिया क्या होगा पेंटिंग का, कृष्णा विथ गोपी जो जाएगा। इसके आर्टिस्ट जो है वो मनाकू हो जाएंगे, बस that's all. उसके बाद नेक्स्ट क्या कर रहा है, describe the artistic feature of the painting in your own words. तो देखो आर्टिस्टिक फीचर का मतलब पहले तो एक आर्टिस्टिक फीचर सब्जेक्ट मैटर हो जाएगा, उसके बाद उसके बाद अप्रिसिएशन लिखोगे ना तो इसमें पहला जो है पेंटिंग में किस कलर स्कीम का यूज हुआ है, बैकग्राउंड में क्या दिखाया गया, फोरग्राउंड में क्या दिखाया गया, मेन जो सब्जेक्ट मैटर है वो क्या है, बस हो गया आर्टिस्टिक फीचर। दो ही को लिख दोगे, तीन ही कलर स्कीम भी लिख दोगे, थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन लिख दोगे कि इसमें कृष्ण जी को जो है इतना गोपी के साथ जो है वो दिखाया गया, आठ गोपी के साथ दिखाया गया, बैंक जो है यमुना रिवर का उसके कॉर्नर पे, बस इतना ही पे तो एग्जामिनर खुश होके आपको नंबर दे ही देगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट हम लोग इसका और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग और अच्छे से, ठीक है। इसमें क्या कर रहा है, displaying the rural and urban background in this painting form of Kangra school depicts the people of Gokul moving towards the prosperous Vrindavan. देखो ये वृंदावन की ओर एक पेंटिंग में जाते हुए दिखाया गया, Nand Yashoda and Krishna with kinsmen going to Vrindavan. उस पेंटिंग में आप लोग देखोगे तो ये रूरल बैकग्राउंड को और अर्बन बैकग्राउंड को अच्छे से दिखाया गया है और उसमें गोकुल के जो लोग हैं वो वृंदावन की ओर जा रहे हैं। पेंटिंग का टाइटल भी कहता है। तो इसमें पहले क्या करा, आइडेंटिफाइड द पेंटिंग, तो simply Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavan and write इस टाइटल, ठीक है। पेंटिंग का पहचान के टाइटल लिख दिए, उसका नेम इसके पेंटर का क्या था, तो नैनसुख, एकदम इजी क्वेश्चन। डिस्क्राइब इस कंपोजिशनल अरेंजमेंट ऑफ पेंटिंग, एकदम सब्जेक्ट सब्जेक्ट मैटर थोड़ा सा लिख दोगे और पेंटिंग में क्या दिखाया गया है लिख दोगे, ठीक है, एकदम इजी। मतलब इस बार का हमको पेंटिंग का क्वेश्चन समझ ही में नहीं आ रहा, इतना इजी आ कैसे गया, बहुत इजी आया है, पिछले दो साल में सबसे इजी क्वेश्चन पेपर इस बार का आया है, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अरे भाई सैंपल पेपर से सीधे क्वेश्चन आ गया है। क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग का, the natural stretching of muscle and the uncomfortable real posture of four working class of include work in a main feature of इस स्कल्पचर। सीधे यहीं से पकड़ा जाता है, ट्रिम्प ऑफ लेबर की बात हो रही है, ठीक है। Write the name of sculptor, DP Roy Chowdhury, ठीक है। इसको उसके बाद क्या करा, describe this art work aesthetically on the basis of compositional arrangement, medium, technique. एकदम इजी क्वेश्चन है ये आपका।
देखो क्वेश्चन में पहले स्कल्प्टर का नाम पूछा तो डीपी रॉय चौधरी हम लोगों ने बता ही दिया, ठीक है। उसके बाद क्या करा, इसका आर्टवर्क जो है मतलब कंपोजिशनल अरेंजमेंट, वही पहले थोड़ा सा सब्जेक्ट मैटर लिख देना, कैसे इसमें दिखाया गया है कि हार्ड वर्किंग से और एक साथ यूनिटी से काम किया जाए तो कोई भी काम आसान होता है, और हम लोग जीत को अच्छे से एक प्रोग्रेसिव नेशन के भी कंपेरिजन में आप इसको दिखा सकते हो। उसके बाद मीडियम और टेक्निक की बात की जाए तो ये भी एकदम ईजी है, मीडियम ब्रोंज एंड सीमेंट है, ठीक है, उसका यूज करके बनाया गया मीडियम टेक्निक हो गया, बस एकदम ईजी क्वेश्चन था ये भी। चलिए इसका हम लोग और वाला देखो, सैंपल पेपर से दो तीन क्वेश्चन डायरेक्ट आ गया, इसीलिए मैं कहता हूं सैंपल पेपर बना ही के जाना चाहिए। और उसके बाद क्वेश्चन, अरे भाई साहब ये भी क्वेश्चन सेम उसी से आ गया। The life of the sample paper से same has been challenging and painful since the time of immemorial. In the name of widowhood many pleasures are taken away from women and many social restriction are impose on them. देखो जब कोई भी लेडी जो है विडो हो जाती है तो ये बात एकदम कल्चरल बेसिस पे या रिलीजियस बेसिस पे, हर और रिलीजियस बिलीफ में अलग अलग है कि जैसे कोई, कोई जैसे आ, कोई कोई लोग उनको कहीं कहीं जाने नहीं देते हैं, उनको सोसाइटी थोड़ा अलग तरीका से ट्रीट करता है, उन पे गलत तरह के क्वेश्चन भी उठा दिए जाते हैं, उनको बहुत सारा खुशी का चीज छीन लिया जाता है। जैसे एक मेल होता है वो भी मतलब उसका वाइफ का डेथ होता है तो शादी कर पाता है, लेकिन यही लेडी में काफी दिक्कत हो जाता है, उस पर सोशल लोग बहुत रेजिस्ट्रिक्शन लगाता है। तो इसी को मतलब बात किया जा रहा है इसमें, ठीक है। और ये जो है सिंपल सा है, ये आपका आ, ये एक ग्राफिक प्रिंट है और आप लोग पढ़ेंगे और सैंपल पेपर में भी ये आया था, एकदम इजी है। ये जो है आप लोग का है जो ऑफ वाल्स है उसका बात हो रहा है, ठीक है। इसमें अब क्वेश्चन में क्या कर रहा है, चलिए हम लोग उसको आराम से देख लेते हैं और समझते हैं कि इसमें क्या चीज की बात हो रही है। सो क्वेश्चन में पहला क्या कह रहा है, mention the name of print maker, यानी कि ये जो ग्राफिक प्रिंट है इसके बनाने वाले कौन थे, अनुपम सूद। सैंपल पेपर में भी सेम क्वेश्चन आया था in your syllabus. Who has displayed the pain of widowhood of women in this artwork, एकदम इजी क्वेश्चन हो गया आपका, अनुपम सूद। उसके बाद क्या कर रहा है, write the title of the print, of of walls मैंने बता ही दिया, ये हो जाएगा। उसके बाद डिस्क्राइब इस आर्टिस्टिकली, मतलब कंपोजिशनल अरेंजमेंट या डिस्क्रिप्शन या एप्रिसिएशन लिख दोगे, मतलब पचास वर्ड लिख दोगे, दो नंबर का बहुत हो गया, मोर देन एनफ हो गया। चलिए इसी के साथ हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखते हैं। Identify and appreciate the dominant emotion in the art work created by artist mentioned below with a special reference to the application of color and technique. Identify and appreciate the dominant emotion. देखो एम एफ हुसैन का जो पेंटिंग है उसी का बात कर लिया जाए तो ये जो है मदर टेरेसा को पेंट किए हैं और उसमें डोमिनेंट इमोशन क्या है, टुवार्ड्स केयरनेस, टुवार्ड्स काइंडनेस, इसको इस इमोशन को दिखाया गया है, उसको मतलब रेफरेंस लेके आपको इसका लिख देना है। और ये जो एम एफ हुसैन का मदर टेरेसा पेंटिंग था, इसका मतलब क्या इसमें मतलब टेक्निक था, मतलब क्या मीडियम था, ये सब चीज के बारे में आपको लिखना है। तो देखो सिंपली इसमें आप लोग तो पहले टाइटल डाल दोगे, एम एफ हुसैन जो है वो आर्टिस्ट है मदर टेरेसा के, ये पेंटिंग कब बनाया गया, मीडियम हो जाएगा ऑल ऑयल एंड एक्रिलिक कलर, और मीडियम हो जाएगा कैनवास पेपर ऑन कैनवास हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट में कर रहा है एक आर्टिस्ट है राम गोपाल विजयवर्गीय, एक तरह से एक बना दिए तो काफी और में ये, अब ये आर्टिस्ट क्या चीज के हैं ये पहले आपको लिखना। सो ये जो आर्टिस्ट है आप लोग थोड़ा सा दिमाग पे लोड डालिएगा तो आपको याद आ जाएगा मेघदूत ये जो पेंटिंग है उसके ये आर्टिस्ट। अब इसमें कौन सा स्ट्रॉन्ग इमोशन दिखाया गया, तो इस पेंटिंग में जो है ना, इसमें मेघदूत पेंटिंग जो है ये जो है एक मतलब पहला बात तो ये मैथोलॉजिकल जो संस्कृत का जो है मेघदूतम पोएम उस पर ये आधारित है। इसमें जो है ना, इसमें मेनली दिखाया क्या गया, इसमें जो यक्ष जी जो है ना उनको दिखाया गया है नी डाउन पोस्चर में है और अब रॉक्स पे बैठे हुए, और इस पेंटिंग में जो है ना वो अपने बादल को जो है वो मतलब बोलते हैं कि वो अपना मैसेज मैसेज उनका ले और जाके मैसेंजर का काम करे और ले जाके वो जो है उनके वाइफ तक उनके मैसेज को पहुंचा दे, मतलब उनका मैसेज जो है उनके वाइफ तक पहुंचा दे, उनकी वाइफ जो है जो कि इनका याद कर रही है, और ये बता दे कि ये तुरंत आने वाले हैं उनसे मिलने। तो ये इमोशन को मतलब एक वेट करने की इमोशन को, एक लव की इमोशन को डेडिकेटली दिखाया गया। इन दोनों पेंटिंग में ये लिख दोगे, इसमें तो आप लिख सकते हो कि केयर टुवर्ड्स काइंडनेस को दिखाया गया है, और इसमें भी सेम लव को और जो एक एक्साइटमेंट होता है मिलने का उसको दिखाया गया है। और इसमें उसके बाद क्या कर रहा है, mention below with special reference to the application of colour and technique. उसमें तो मैंने बता ही दिया oil oil paper on canvas, इसमें हो जाएगा वाटर कलर ऑन पेपर, और पेंटिंग का जो सब्जेक्ट मैटर है थोड़ा सा वो आप लोग लिख सकते हो। चलिए इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग अपना देखते हैं, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर सिक्स, माँ as as small as this word it is, मतलब माँ जो है काफी छोटा है वर्ड के हिसाब से, लेकिन इसका एक्सप्लेनेशन जो है काफी कॉम्प्लेक्स है, वास्ट है, ठीक है, एकदम सही बात है। This is the world without which existence of any living being can not be envisaged, nothing can be compare to the deep love of mother. Obvious सही बात है, माँ का प्यार जो है सबसे अलग होता है टुवार्ड्स उसके बच्चे के ओर। It is unique and incomparable, सही बात है, इसका कहीं कोई दुनिया में कोई कंपेरिजन नहीं कर सकता है। अब इसमें इस ये तो एक फीलिंग को, माँ का जो फीलिंग है उसको दिखाया जा, मतलब बताया जा रहा है कि ऐसा कुछ बात हो रहा है। उसके बाद appreciate any one art work given below which have the above sentiments have been appear. देखो ये दोनों पेंटिंग जो है ना, मदर एंड चाइल्ड, ये एक पेंटिंग है, और जो चिल्ड्रन जो है वो ग्राफिक प्रिंट है, दोनों में सेम इमोशन को दिखाया गया है। तो इसमें जो है सिंपली कोई आप, आप जिसको जो आपको याद होगा वो आप इस पे लिख सकते हो। जैसे मदर एंड चाइल्ड ही आपको याद है तो पहले इसका हेडिंग डालोगे मदर एंड चाइल्ड, आर्टिस्ट डालोगे, पीरियड डालोगे, मीडियम टेक्निक डालोगे, कलेक्शन डालोगे और अप्रिसिएशन लिख दोगे। उसी तरह जो नेक्स्ट है चिल्ड्रन, उसमें भी सेम आपको ये चीज करना होगा। चिल्ड्रन में भी एकदम आसान है, इसमें भी सेम वही प्रोसीजर को फॉलो करना होगा। आर्टिस्ट इसके सोमनाथ हो रहे हैं वो डाल देना होगा, पीरियड डाल देना होगा, मीडियम डाल देना होगा जैसे कॉपर प्लेट पे बनाया गया था। ये सारा चीज आप लोग मेंशन कर दोगे और उसका कंपोजिशनल अरेंजमेंट कर लो या डिस्क्रिप्शन कर लो या सब्जेक्ट मैटर कर लो, सबको एक जगह पे लिख देना होगा और बस ये भी आपका क्वेश्चन आपका आराम से आसानी से हो जाएगा। चलिए हम लोग इसी के साथ अब ये हम लोग का सेक्शन बी भी खत्म हुआ। टोटल हम लोग का 8 नंबर का सेक्शन ए और ये 10 नंबर 18 नंबर का क्वेश्चन हम लोग का सॉल्व होता है। अब 12 नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन जो है सेक्शन सी से, उसको हम लोग चलिए देख लेते हैं, ठीक है। तो चलिए बारी बारी से देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है इसमें, इसमें जो है ना दो ही क्वेश्चन को और करके भी दिया होगा, लेकिन इसमें से टोटल दो ही क्वेश्चन बनाना है। 12 नंबर का हो जाएगा, टोटल 30 नंबर का आपका पेपर, ठीक। The artist from Rajasthani school of miniature painting has indigenously divided the painting into two parts representing Rasik Priya poetry of Keshav Das in which Radha is offended by behavior of Krishna. हाँ, कृष्णा ऑन स्विंग जो है उसमें राधा जी जो है थोड़ा सा गुस्सा है उसको दिखाया गया। Identify painting included in your syllabus has been above characteristic and then interpret this painting on the basis of the following points. देखो कितना इजी क्वेश्चन 6 मार्क्स में आ गया। तो देखो इसमें किस पॉइंट को, पहला तो title of the painting simply बात है कृष्णा ऑन स्विंग हो जाएगा, नेम इसके पेंटर नूरुद्दीन हो जाएगा। उसके बाद मीडियम एंड सब स्कूल की बात की जाए तो सब स्कूल इसका बीकानेर है, और मीडियम की बात की जाए तो वाटर कलर ऑन पेपर हो जाएगा। थीम की बात की जाए तो थीम इसमें क्या है, इस पेंटिंग में बेसिकली जो है ना रसिक प्रिया जो पोएट्री है केशव दास का, उसी को मतलब एपिसोड को जो है वो दिखाया गया इस पेंटिंग में, ठीक है। और इस पेंटिंग में मतलब इस स्टोरी के हिसाब से जो है कृष्णा जी जो है ना वो क्या करते हैं, अपने रेसिडेंस पे बैठे होते हैं, ठीक है, और अपना टाइम जो है गोपी के साथ स्पेंड करते हैं। तो उसी बात को जो है राधा जी जो है जो है ना उसी से गुस्सा हो जाती हैं, और वो जो है मतलब इस पेंटिंग में बेसिकली दो, एक पेंटिंग में दो सीन को दिखाया गया है और उसी के बारे में जो है उसके बारे में बात किया जा रहा है। अब जब ये बात जानती है ना तो जो राधा जी जो है ना वो गुस्सा जाती हैं, चली जाती है वहां से, और वहीं पर एक बात विवाद होता है, इसी के बारे में दिखाया गया। तो सब्जेक्ट मैटर में ये और कंपोजिशनल अरेंजमेंट में आप लोग क्या लिख सकते हो कि इस पेंटिंग में दो, एक ये वर्टिकल पेंटिंग है, दो इसमें चीज को दिखाया गया, दो सीन को एक ही पेंटिंग में दिखाया गया है, ठीक है, टू इसमें मतलब पार्ट्स है पेंटिंग के। उसी तरह आप इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो। क्या ही मैं एक्सप्लेन करूं, एकदम इजी क्वेश्चन है। इसमें अपर पार्ट में जो पेंटिंग जो है कृष्णा जी को जो है दिखाया गया स्विंग पे बैठे हुए, वही जो लोअर पार्ट में जो पेंटिंग है उसमें दूसरे तरह से चीजों को दिखाया गया। लोअर पार्ट में कारपेट पे कृष्ण जी को बैठे दिखाया गया है, एक साइड में राधा जी है, बीच में जो इनका मैसेंजर है वो कुछ मैसेज जो है पहुंचा रही है कृष्ण जी के पास राधा का, ठीक है, जो कि राधा थोड़ा सा उदास है, गुस्साई है, उस बारे में बात हो रही है, ठीक है। चलो ये भी क्वेश्चन एकदम इजी है, आप लोग कर दिए होंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 हम लोग का।
Discuss the following points in detail through the critical note on the Mughal school of miniature painting. एकदम easy, origin and development Mughal school का लिख देना है और उसमें से कोई एक पेंटिंग उतार लेना है और आपको उस पेंटिंग को मतलब डिटेल में लिखना है। मतलब एक पेंटिंग, पेंटिंग कोई आप उठा रहे हो, जैसे मुगल स्कूल का मान लो, मैं क्या एक एग्जाम्पल दूं पेंटिंग का, मान लो आप मुगल स्कूल में किस पेंटिंग का बेस्ट एग्जांपल दो, ऐसे आपको जो याद होगा वो आप रख सकते हो मुगल स्कूल में, लेकिन मतलब बेस्ट होगा कि जिस पे आप ज्यादा अच्छे से कमांड कर रहे हो ना वो, जैसे मान लो एक एग्जांपल मेरा सबसे उसमें फेवरेट पेंटिंग जो है वो है कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन, तो पहले ये टाइटल डाल दोगे, उसके बाद आर्टिस्ट जो है वो मिस्किन थे वो डालोगे, पीरियड डालोगे एटीन सिक्सटीन सेंचुरी जो था 1585 से 1590, मीडियम डालोगे water colour on paper, technique डालोगे, कलेक्शन डालोगे, उसके बाद एप्रिसिएशन डालोगे इस पेंटिंग का, ठीक है। तो थोड़ा सा सब्जेक्ट मैटर हो तो वो भी डाल सकते हो कि इसमें जो है ना बहुत तेज बारिश आ रहा है, बाढ़ वाला सिचुएशन होता है, तो कैसे कृष्ण जी जो है अपने गांव वालों को सुरक्षा करने के लिए उस बारिश के पानी से माउंट गोवर्धन को अपने फि-, अ, फिंगर पे उठा लेते हैं, और ये सब्जेक्ट मैटर पे ये पेंटिंग बेस्ड था। इसमें एप्रिसिएशन इन डिस्क्रिप्शन में क्या दिखाया गया कि, अ, माउंटेन्स को बहुत डेकोरेटिव वे में दिखाया गया, कलरफुल वे में दिखाया गया, जो थोड़ा अनरियल भी लगता है। वहां पे ब-, ये ये पेंटिंग जो है क्राउडेड सीन को दिखाया गया, ये सब चीज आप लोग मतलब उसमें लिख सकते हो। ये तो आप पे है, मैंने अप्रिसिएशन में अपने वीडियो में पढ़ाया ही था। उसके बाद चलिए इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर 9 जो है आखिरी question. Art is a powerful medium of communication, there has been a direct और indirect contribution of art and artist in the freedom struggle. एकदम इजी क्वेश्चन, आगे हम बताते हैं कहां से। Explain the contribution of any two artist included in your syllabus who are directly और indirectly ensure the participation in freedom related movement. ये बंगाल स्कूल में आपको एक टॉपिक है contribution of Indian artist in struggle of national freedom movement, उसमें बहुत सारे आर्टिस्ट के बारे में जो है दिखाया गया कैसे अपने आर्ट वर्क को बना के कंट्रीब्यूट किए है, जो स्ट्रगल चला हम लोग को इंडिया, इंडिया को फ्री करने में, उसमें ये आप लोग लिख दिए होंगे एकदम पॉइंट टू पॉइंट। देखो कितना इजी क्वेश्चन है। अब बताओ मेरे नोट से जो है 30 में से तीसों क्वेश्चन मेरे नोट से आया ना, जाओ गारंटी ले लो। मैं बोले थे, मैं तो बोल रहा था 28 ना, 28 प्लस लो, 30 में से 30 मेरे क्वेश्चन से आ गया, मेरे नोट से सॉरी आ गया, वीडियो लेक्चर से आ गया। तो दैट्स ऑल, इसी के साथ वीडियो आप लोग का, अ, कंप्लीट होता है। और अब यहाँ पे आपको मैं एक स्पेशल मैसेज देता हूँ, आप लोग जो भी अब फ्यूचर में करो बहुत अच्छा करो, 12 का प्रेशर खत्म, अपना डिसीजन लाइफ का अच्छे से लेना। अब यहाँ पर मैं बेस्ट ऑफ लक एग्जाम के लिए नहीं, best of luck for your future बोलूंगा। That's all, Bishu Kumar, bye bye.